नमस्कार दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेट नंबर चार है। इसका पहले तीन प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। इसमें टोटल आपके सौ प्रश्न हैं। सौ में से आप कितने सही करते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जो अभी तक Telegram group join है Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगले सेट का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन कृषि उत्पादों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण करता है? तो कौन करता है? सी ए सी पी करता है। सी ए सी पी करता है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो the commission for agricultural cost and price. इसकी स्थापना कब हुआ था? तो 1965 में स्थापना हुआ था। तब इसका नाम क्या था? कृषि मूल्य आयोग इसका नाम था। बाद में इसका नाम बदल दिया गया। 1985 में इसका नाम को बदल के जो है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया है। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में स्थित है। भारत में दूध की उत्पादकता को बढ़ाने के उद्देश्य से ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत किस वर्ष की गई? तो ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत 1977 में किया गया। और आपको ध्यान रखना है कि भारत में ऑपरेशन फ्लड का जनक जो है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को माना जाता है। भारतीय जीएसटी मॉडल किस देश के उपभोग वैट मॉडल पर आधारित है? तो कनाडा देश के उपभोग वैट मॉडल पर आधारित है। पहली बार जीएसटी किस देश में लागू किया गया था? तो फ्रांस में लागू किया गया था उन्नीस सौ चौवन में। भारत में कब लागू किया गया है? तो एक जुलाई उन एक जुलाई 2017 में, ठीक है, एक जुलाई 2017 में लागू किया गया था भारत में जीएसटी। निम्न में से मुद्रा के किस रूप को संकीर्ण मुद्रा बोला जाता है? तो एम वन को जो है संकीर्ण मुद्रा बोला जाता है। एम वन मुद्रा की तरलता सबसे अधिक है और निवेश में इसकी भूमिका ना के बराबर होता है। नेक्स्ट पॉइंट है सेट निम्न में से किस देश के स्टॉक एक्सचेंज का नाम है? तो सेट जो है थाईलैंड के स्टॉक एक्सचेंज का नाम है, जबकि ताइवान के जो स्टॉक एक्सचेंज है इसका नाम क्या है? तो तेन इसका नाम है, ठीक है, तेन इसका नाम है। साथ ही आपको याद रख रखना है कि जो टोक्यो का स्टॉक एक्सचेंज है उसका नाम निक्की है। टोक्यो का जो स्टॉक एक्सचेंज है उसका नाम निक्की है, ठीक है। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? तो भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण जो है 18 मई 1974 को किया था। 18 मई 1974 को किया था। और आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो है जो परमाणु परीक्षण किया गया था उसमें प्लूटोनियम का इस्तेमाल किया गया था। इसे नोट कीजिएगा, पूछा जा सकता है किसका इस्तेमाल किया गया था, तो प्लूटोनियम का इस्तेमाल किया गया था। प्लूटोनियम का इस्तेमाल, प्लूटोनियम का इस्तेमाल किया गया था। और इसका परीक्षण कहाँ पर किया गया था? तो राजस्थान के पोखरण में किया गया था। राजस्थान के पोखरण में इसका टेस्ट किया गया था। ठीक है, इसे नोट कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विश्व वानिकी दिवस प्रति वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो 21 मार्च को मनाया जाता है। 21 मार्च को मनाया जाता है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस तो 22 मार्च को मनाया जाता है और बिहार दिवस भी आपके 22 मार्च को मनाया जाता है। 22 अप्रैल के बारे में याद रखिएगा, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और 5 जून को जो है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, 5 जून को। कांगेर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? अभी चर्चा में रहा, इसे आप लोग ध्यान से याद रखिएगा कि ये छत्तीसगढ़ में है। कांगेर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। निम्न में से कौन संकटापन्न जातियां इंडेंजर्ड स्पीसीज के उदाहरण नहीं है? तो इसमें आपके कौन नहीं है? तो देख लीजिए, कस्तूरी मृग है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये भी है और बाघ भी है। जबकि डोडो के बारे में याद रखिएगा ये पूरी तरीके से विलुप्त हो चुका है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? तो नैरोबी में है। नैरोबी किस देश की राजधानी है? तो केन्या की राजधानी है। और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना कब किया गया है? तो 1972 में स्थापना किया गया है। नैरोबी के बारे में याद रखिएगा कि अफ्रीका में स्थित एक सिटी है जो केन्या देश में है। निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के 22वें तीर्थंकर हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है। जैन धर्म के 22वें तीर्थंकर कौन है? तो अरिष्ट नेमी है, अरिष्ट नेमी है। ठीक है, ये आपके 22वें है। उसके बाद आपको याद रखना है कि 23वें कौन है? 23वें कौन है? 23वें, तो 23वें आपके पार्श्वनाथ हैं। 23वें जो है पार्श्वनाथ है। चौबीसवें, चौबीसवें कौन है? तो महावीर हैं। ठीक है, महावीर हैं। उसके बाद आपको याद रखना है कि पहले कौन है? पहले कौन है? तो ऋषभ देव हैं। ठीक है, ऋषभ देव आपके पहले हैं, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार श्रीलंका में किया, इसका प्रमाण किस साहित्य से प्राप्त होता है? तो इसका प्रमाण जो है दीपवंश और महावंश से मिलता है, दीपवंश और महावंश से मिलता है। और आपको याद रखना है कि अशोक जो है अपने बेटा बेटी को जो है बौद्ध धर्म के प्रचार करने के लिए श्रीलंका भेजता है।
धन्वंतरी तथा कालिदास निम्न में से किसके दरबार में रहते थे? बहुत ही अच्छा सवाल है। धन्वंतरी तथा कालिदास निम्न में से किसके दरबार में रहते थे? तो आपको याद रखना है चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। किस इतिहासकार ने बहादुर शाह को शाह ए बेखबर कहकर पुकारा था? तो किसके द्वारा पुकारा गया था? खफी खां के द्वारा पुकारा गया था। वीवीआई पॉइंट इसे मार लीजिएगा आप लोग, खफी खां के द्वारा पुकारा गया था। चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो चौसा का युद्ध जो है 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस में हुआ था। और आपको याद रखना है शेर शाह और हुमायूं के बीच में हुआ था, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ था। बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र निम्न में से कौन था? बहुत ही अच्छा सवाल है कि बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? तो दिग्दर्शन था, ठीक है, दिग्दर्शन था। जबकि हिंदी में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? तो उदंत मार्तंड था, उदंत मार्तंड था। रेले कमीशन का गठन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान किया गया? तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल के दौरान किया गया। और आपको याद रखना इसका गठन जो है 1902 में हुआ था, 1902 में इसका गठन हुआ था। ब्रोकन विंग पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? ब्रोकन विंग पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो सरोजनी नायडू हैं, ठीक है, सरोजनी नायडू हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल के बाद मिल मालिकों के द्वारा कितने प्रतिशत बोनस देने का स्वीकार किया गया? यह अच्छा प्रश्न, इसे आप लोग ध्यान से याद रखिएगा। अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल के बाद मिल मालिकों द्वारा कितने प्रतिशत बोनस देने का स्वीकार किया गया? तो 35% जो है बोनस देने का स्वीकार किया गया है। और आपको याद रखना कि अहमदाबाद मिल हड़ताल कब हुआ था? तो 1918 में हुआ था। चंपारण कब हुआ था? 1917 में हुआ था। और खेड़ा कब होता है? तो 18 में होता है, लेकिन अहमदाबाद के बाद होता है। इसे आप लोग ऐसे याद रखिएगा कि सबसे पहले महात्मा गांधी गांव में आंदोलन करते हैं, उसके बाद शहर में करते हैं, शहर के बाद फिर से गांव में जाते हैं, ठीक है, क्योंकि अहमदाबाद और खेड़ा में आप सभी लोग लगातार कंफ्यूज रहते हैं, तो आपको इस बात को याद रखना है। पहले गांव में 1917 चंपारण गांव में, ठीक है, उसके बाद अहमदाबाद 1918, उसके बाद 1918 में ही आपके खेड़ा में होता है, लेकिन वो गांव में होता है। तो इस प्रकार से याद रखिएगा, गांव शहर गांव, ठीक है। आपसे मिलाने के लिए पूछा जाता है कि सबसे पहले कौन आया, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में आपसे पूछा जाता है, ठीक है।
और आपको याद रखना है कि इन सभी में जो है महात्मा गांधी की भूमिका थी। इंडियन सोसाइटी संगठन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? अगर इंडिया में जो लोग रहेगा क्या रहेगा, खुश रहेगा, आनंद में रहेगा, तो आनंद मोहन बोस। फिर से बोलते हैं, इंडियन सोसाइटी गठन की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो आनंद मोहन बोस के द्वारा किया गया। जो भारत में रहेगा, जो इंडिया में रहेगा, आनंद में रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है land holder society, land holder society इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो द्वारकानाथ टैगोर, जिसके पास लैंड होता है, जिसके पास लैंड होता है वो नाथ के तरह लगातार होता है, ठीक है। तो द्वारकानाथ टैगोर। दादा भाई नौरोजी के बारे में आपको याद रखना है कि ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था, जबकि सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस के द्वारा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस के द्वारा इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किया गया था, जो कांग्रेस की पूर्व संस्था है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन गांव में संपन्न प्रथम अधिवेशन था? तो गांव में कौन सा अधिवेशन हुआ था? तो आपको याद रखना है पचासवां अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। और आपको याद रखना है फैजपुर में हुआ था। और फैजपुर कहाँ पर है? तो बंगाल में है। और इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? तो जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता किए थे। किस संधि के द्वारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त किया गया? तो ये समाप्त किया गया श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब से कब तक हुआ? सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक। इस समय बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। किस वर्ष जजिया कर को पुनः लागू किया गया? तो जजिया कर को पुनः लागू जो है सोलह सौ उनासी में किया गया, सोलह सौ उनासी में किया गया है। जजिया कर को समाप्त किसके द्वारा किया गया था? तो अकबर के द्वारा समाप्त किया गया था पंद्रह सौ चौंसठ में। और अकबर से पहले कौन लागू करता है? तो फिरोज शाह तुगलक करता है, फिरोज शाह तुगलक लागू करता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इलाहाबाद में किसके द्वारा किया गया? तो लियाकत अली के द्वारा किया गया, लियाकत अली के द्वारा किया गया है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसने नाइट की उपाधि को वापस कर दिया? नाइट को उपाधि को किसके द्वारा वापस किया गया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड होता कब है? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को होता है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को होता है अमृतसर शहर में। और आपको याद रखना है बैसाखी के दिन में होता है, वैसाखी के दिन में होता है। और जलियांवाला बाग हत्याकांड में जो है करीब एक हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई थी कांग्रेस की रिपोर्ट के अनुसार। प्रथम विश्व कप हॉकी का आयोजन किस वर्ष किया गया था? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था और इसका जो विजेता पाकिस्तान रहता है स्पेन को हराकर। संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव ट्रिगबेली का संबंध किस देश से था? तो इनका संबंध नॉर्वे देश से है। प्रसिद्ध अभिनेत्री वैजयंती माला का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? बहुत ही अच्छा सवाल है। प्रसिद्ध अभिनेत्री वैजयंती माला का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इनका संबंध है भरतनाट्यम से। जो भरतनाट्यम है ये तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। उसके बाद है कुचिपुड़ी के बारे में आपको याद रखना है कि जो कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश राज्य से इसका संबंध है। मोहिनी अट्टम और कथकली इन दोनों का संबंध केरल राज्य से है, ठीक है। इन दोनों का संबंध आपके केरल राज्य से है, जबकि कथक का संबंध उत्तर प्रदेश राज्य से है। निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं है? तो देख लीजिए किसका मिलान सही नहीं है। महात्मा गांधी राजघाट बिल्कुल ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह एकता स्थल ये भी ठीक है, मोरारजी देसाई अभय घाट ये भी ठीक है, शंकर दयाल शर्मा चैत्यभूमि ये आपके गलत है, शंकर दयाल शर्मा कर्मभूमि, ठीक है, कर्मभूमि, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो चैत्यभूमि का संबंध है अंबेडकर से इनका संबंध है, ठीक है, अंबेडकर से संबंध है चैत्यभूमि का। भारत ने मंगलयान का सफल प्रक्षेपण किस लॉन्च वाहन के द्वारा किया था? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो आपको याद रखना है किया गया था P S L V X L C पच्चीस से, ठीक है, P S L V X L C पच्चीस से किया गया था और इसका प्रक्षेपण दो हज़ार तेरह में किया गया था। दो हज़ार तेरह में इसका प्रक्षेपण किया गया था इसरो के द्वारा श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा से। और श्रीहरिकोटा कहाँ पर है? तो आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा है। आपको याद रखना है कि अगर कोई भारत का सैटेलाइट लॉन्च होता है तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च हुआ। अगर कोई मिसाइल टेस्ट होता है तो कहाँ से होगा? उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अधिकतम जैव विविधता वाला प्रदेश निम्नलिखित में से किस प्रकार का होगा? तो उष्णकटिबंधीय होगा। उष्णकटिबंधीय प्रदेश जो है अधिकतम जैव विविधता वाला प्रदेश होगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो उष्णकटिबंध होता है आपको पता है कि यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है और बारिश यहाँ पर डेली होता है, ठीक है, उसके कारण यहाँ पर बहुत ही घने पेड़ पौधे होते हैं।
ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या है? ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या होता है? तो इसका प्रभाव है वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का स्प्लिट, ठीक है, S P L I T. तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है? इसमें से कौन आपका जो है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है? तो देख लीजिए, ज्वारीय शक्ति है, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा, ये तीनों आपके जो है गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, जबकि परमाणु गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। देशों के विभिन्न समूहों में किसके साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमाएं लगती है? तो देख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश है, इसकी सीमा भूटान से, चाइना से, म्यांमार से लगता है। तो देख लीजिए, भूटान, भूटान के बाद चीन और म्यांमार, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र है? तो कौन है? कोची है, ठीक है, कोचिंग है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि जो कोचिन शिपयार्ड है इसकी स्थापना 1965 में जापान देश के सहयोग से किया गया था। छिबरो पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो घाघरा नदी पर स्थित है उत्तर प्रदेश में। कपास के उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? तो विश्व में आपके द्वितीय स्थान है, ठीक है, विश्व में आपके द्वितीय स्थान है। इसके बारे में एक बार आप लोग चेक भी कीजिएगा, हो सकता है ये बदल गया होगा। ऐसा आपको हम एक बार अगर बदल गया होगा तो टेलीग्राम पर आपको हम बता देंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो भारत में सीमा सीमा सड़क संगठन की स्थापना जो है 1960 में किया गया है, ठीक है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़क का निर्माण करना है। और साथ ही आपको याद रखना है कि जो भारत के पड़ोसी देश हैं वहाँ पर भी आपके सीमा सड़क संगठन ही सड़क का निर्माण करता है। शिपकिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो जो शिपकिला दर्रा है हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। और आपको याद रखना है कि जो सतलज नदी है, सतलज नदी शिपकिला दर्रा से ही भारत में प्रवेश करती है। साथ ही आपको याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश में और कौन-कौन सा दर्रा है? तो रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य में है। साथ ही बारालाचा दर्रा, बारह बारह यहाँ पर लिख देते हैं, बारह लाचा दर्रा ये कहाँ पर है? ये भी आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, नेपाल हिमालय का विस्तार किन दो नदियों के बीच तक है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि जो नेपाल हिमालय है, नेपाल हिमालय इसका विस्तार किन दो नदियों के बीच में है? तो काली नदी से तीस्ता नदी के बीच में जो है नेपाल हिमालय का विस्तार है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो पूर्वी हिमालय है, पूर्वी हिमालय उसका जो विस्तार है तीस्ता नदी से दिहांग नदी तक है, ठीक है, तीस्ता नदी से दिहांग नदी तक है। दिहांग के बारे में याद रखिएगा कि जो ये ब्रह्मपुत्रा नदी है इसे अरुणाचल प्रदेश में दिहांग बोला जाता है, जबकि तिब्बत में इसे सांगपो बोला जाता है और असम में इसे ब्रह्मपुत्रा नदी बोला जाता है, ठीक है। भारतीय संविधान के संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय किसने कहा था, किसके द्वारा बोला गया था? बी आर अंबेडकर के द्वारा बोला गया था, उपरोक्त में से कोई नहीं। और आपको याद रखना है अनुच्छेद 32 को, ठीक है, अनुच्छेद 32 को। पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो ये निर्णय आपके राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है। आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? जो आपके आर्थिक नियोजन है ये आपके समवर्ती सूची का विषय है। अशोक मेहता कमेटी जिसने पंचायती राज की कार्यप्रणाली का पुनर्निरीक्षण किया ने किस व्यवस्था की संस्तुति की थी? तो आपको याद रखना है जो अशोक मेहता है इनके द्वारा बोला गया था कि जो पंचायती राज व्यवस्था है वो आपके द्विस्तरीय होना चाहिए, द्विस्तरीय होना चाहिए, ठीक है। और आपको याद रखना है कि जो अशोक मेहता कमेटी है इसकी स्थापना 1977 में किया गया था और अपनी रिपोर्ट जो है 1978 में अपनी रिपोर्ट देते हैं। भारत में न्यायिक पुनर्निरीक्षण की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया है? भारत में जो है न्यायिक पुनर्निरीक्षण की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आपको याद रखना है कि अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही मौलिक अधिकार तथा राष्ट्रपति पर महाभियोग की बारे में जो कुछ लिया गया है वो भी आपके अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। फिर से बोलते हैं कि मौलिक अधिकार तथा राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाने की प्रक्रिया है वो आपके अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो आपको याद रखना है ये पांचवें अनुसूची में विशेष उपबंध का प्रावधान किया गया है, जबकि छठी अनुसूची में जो है चार राज्यों के लिए प्रावधान किया गया है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के लिए।
लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए आरक्षित कितने सीट हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है कि लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितने सीटें आपके आरक्षित है, तो आपको याद रखना है कि 20 सीटें आरक्षित है, 20 सीटें आपके आरक्षित है। बंधुआ मजदूर अधिनियम को संसद ने किस वर्ष पारित किया? तो संसद ने इसे 1976 में पारित किया, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? इसमें से आप देखिए कौन सम्मिलित नहीं है। भाग दो नागरिकता, भाग तीन मौलिक कर्तव्य, ये आपके गलत है। भाग तीन में जो है फंडामेंटल राइट है, जबकि मौलिक कर्तव्य जो है, मौलिक कर्तव्य किस भाग में है? तो आपके चार ए में है, चार ए में है, ठीक है, इक्यावन ए अनुच्छेद। उसके बाद है भाग चार डीपीएसपी है, तो बिल्कुल ठीक है। भाग पंद्रह निर्वाचन आयोग है, तो ये भी आपका ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाना अनिवार्य है? कम से कम ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन फिर से पढ़िएगा कि वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाना अनिवार्य है, तो कम से कम दो सत्र, ठीक है। वर्ष में कम से कम दो सत्र, कहाँ पर है? एक वर्ष में एक बार, वर्ष में दो बार, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय कौन सा रिट जारी करता है? ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट जो है व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए कौन सा रिट जारी करता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी करता है, बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी करता है। और आपको याद रखना है जो हाई कोर्ट रिट जारी करता है अनुच्छेद 226 के तहत जारी करता है। संपत्ति के अधिकार को किस वर्ष मौलिक अधिकार से हटाया गया है? तो 1978 में हटाया गया है। और आपको याद रखना है कि चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत, और इसे कहाँ पर ले जाकर रखा गया है? तो अनुच्छेद 300 ए में रखा गया है और इसे विधिक अधिकार बना दिया गया है, इसे जो है विधिक अधिकार बना दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि ए रिवर सूत्र पुस्तक के लेखक कौन है? ए रिवर सूत्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस बुक के लेखक हैं गीता मेहता। गीता मेहता। एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो 1977 को दिया गया था। जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है इसकी स्थापना कब किया गया था? तो 1961 में इसकी स्थापना किया गया था। इसका हेडक्वार्टर के बारे में याद रखिएगा कि इसका हेडक्वार्टर जो है लंदन में है।
E N I A C था, ये क्या था? तो एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से किस पर ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि निम्न में से किस पर ध्वनि का तारतम्य निर्भर करता है, तो किस पर करता है? आवृत्ति पर करता है, ठीक है, आवृत्ति पर करता है। सूरज के चारों ओर घूमने वाले पृथ्वी के लिए कौन सा बल जिम्मेदार है? तो गुरुत्वाकर्षण बल जिम्मेदार है, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल जिम्मेदार है। जब कोई वस्तु पृथ्वी से चंद्रमा पर ट्रांसफ़र किया जाता है तो उसका द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो आपको याद रखना जो द्रव्यमान होता है ये बदलता नहीं है, ठीक है, जबकि भार बदलता है, द्रव्यमान सेम रहता है जबकि भार बदलता है, ठीक है। रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्वर कितना होना चाहिए? तो 45 डेसिबल होना चाहिए, 45 डेसिबल होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है? इसमें से किसका जो तरंग दैर्ध्य है सबसे कम है? तो किसका है? ये आपके गामा किरणें का है, ठीक है, गामा किरणें का है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि 6 ओम के तीन प्रतिरोधों को 6 वोल्ट की सप्लाई पर समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो परिपथ का कुल प्रतिरोध कितना होगा? तो इसे सोल्व कर लीजिएगा, 2 ओम होगा, ठीक है। इसे वन बाई are करके R one R two plus R three करके सोल्व कर लीजिएगा। इसके बाद वन सिक्स वन सिक्स इसे आप लोग सोल्व कर लीजिएगा, ठीक है, तो 2 ओम आ जाएगा। आवर्त सारणी के वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर विद्युत ऋणात्मकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो आपको याद रखना है घटता है, ठीक है, घटता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शराब का पीएच मान निम्न में से कितना होता है? जो शराब है इसका पीएच मान कितना होता है? तो 2.8 होता है। और आपको याद रखना है कि शराब जो है अम्लीय है, शराब आपका अम्लीय है, जबकि दूध का पीएच मान कितना होता है? तो 6.4 आपके दूध का पीएच मान होता है। उसके बाद है रक्त, जो ब्लड है इसका पीएच मान कितना होता है? तो 7.4 होता है। ब्लड अपना क्षारीय होता है, जबकि जो दूध है ये आपके अम्लीय होता है, ठीक है, दूध आपके अम्लीय होता है। साथ ही आपको याद रखना है जो नींबू है इसका पीएच मान 2.2 होता है, नींबू भी, भी अम्लीय है, नींबू भी आपके अम्लीय है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसे राइट किसे राइट निम्न में से किस धातु का प्रमुख अयस्क है? तो मैग्नीशियम का है, ठीक है, मैग्नीशियम का है। परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो आठ आठ दो, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन ठोस स्नेहक का उदाहरण है? इसमें से कौन देखिए ठोस स्नेहक का उदाहरण है तो ग्रेफाइट है, ठीक है, ग्रेफाइट है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न विकल्पों में से किसका ज्वलन ताप सबसे कम है? इसमें से किसका जो ज्वलन ताप है सबसे कम है, ज्वलन ताप सबसे कम किसका है? तो पेट्रोल का है, ठीक है, पेट्रोल का ज्वलन ताप जो है सबसे कम है। निम्न में से कौन जड़ का उदाहरण नहीं है? इसमें से कौन जो है जड़ का उदाहरण नहीं है? गाजर, मूली ये आपके जड़ है, जबकि आलू जो है एक तना है, आलू जो है तना है। टिक्की रोग का संबंध किस फसल से है? जो टिक्की रोग है इसका संबंध किस फसल से है? तो इसका संबंध जो है मूंगफली से है, इसका संबंध मूंगफली से है। जीवाणु कोशिका में सूत्रकणिका की संख्या कितनी होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है। जीवाणु कोशिका में सूत्रकणिका की संख्या कितनी होती है? तो शून्य होती है, ठीक है, शून्य। निम्न में से किस कोशिका के द्वारा इंसुलिन का स्राव होता है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि किस कोशिका के द्वारा जो है इंसुलिन का स्राव होता है। तो आपको याद रखना कि बीटा कोशिका के द्वारा जो है इंसुलिन का स्राव होता है। मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि है, मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन है? तो फीमर है, ठीक है, फीमर जिसे उरु अस्थि बोला जाता है, तो ए इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन एक प्रकार का रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है? तो कौन है? केराटिन है, ठीक है, केराटिन है। इसके बाद Current है। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया गया है? तो किसके जन्मदिन पर मनाया गया है? स्वामी विवेकानंद के जन्मदिवस पर मनाया गया है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स के अस्सीवें संस्करण में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म नाटक की श्रेणी का पुरस्कार मिला है? तो किस फिल्म को मिला है? ये मिला है द फेबलेम्स को मिला है, द फेबलेम्स को मिला है, तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। किस महिला क्रिकेटर को दिसंबर 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान दिया गया है? तो किसे दिया गया है? ध्यान रखिएगा, महिला में पूछा गया है, किस महिला क्रिकेटर को दिसंबर 2022 के लिए ICC player of the month का अवार्ड दिया गया है? तो ये दिया गया है एस्ले गार्डनर को दिया गया है, एस्ले गार्डनर को दिया गया है और इनका संबंध ऑस्ट्रेलिया देश से है। विश्व हिंदी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है।
मानव सेवा के लिए बहरीन का, बहरीन एक देश है गल्फ में, तो बहरीन का I S A award किसे दिया गया है? बहरीन का जो है I S A award किसे दिया गया है? तो नेपाल के एक डॉक्टर हैं जिनका नाम है सेडुक रुइट को दिया गया है, सेडुक रुइट को दिया गया है। पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो भारत का पहला राज्य केरल बन गया है। वी वी आई मार्क कीजिएगा। पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो केरल बन गया है। किसने भारतीय राज्य को जगा मिशन के लिए UN Habitats world habitat award 2030 से सम्मानित किया है? तो जो ये आपके जगा मिशन है, इसे कहीं कहीं पर लिखा होगा जागा मिशन, ठीक है, तो ये भी दोनों भी आपके सही हो जाएगा। तो किस भारतीय राज्य को जो है जागा मिशन के लिए UN Habitats world habitats award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है उड़ीसा राज्य को सम्मानित किया गया है। भारत के सबसे तेज गेंदबाज कौन बने हैं, उनका नाम क्या है? तो उमरान मलिक उनका नाम है, ठीक है, उमरान मलिक उनका नाम है। उसके बाद है कि सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाले पहली महिला अधिकारी कौन बनी है, उनका नाम क्या है? तो उन, उनका नाम है कैप्टन शिवा चौहान। उनका नाम क्या है? कैप्टन शिवा चौहान उनका नाम है, यहाँ पर देख लीजिए। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नए अध्यक्ष बने हैं दिनेश कुमार शुक्ला। वीवीआई पॉइंट है, इसे मार्क कर लीजिएगा। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दिनेश कुमार शुक्ला बने हैं। वर्ष 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया है? तो 27 लोगों को दिया गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि सत्तरवां प्रवासी सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित किया गया था। किस राज्य में जानवरों के लिए भारत की पहली मोबाइल आईवीएफ लैब शुरू की गई है? तो गुजरात राज्य में शुरू किया गया है, ठीक है। यूरो मुद्रा अपनाने वाला बीसवां यूरोपीय देश कौन बन गया है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है क्रोएशिया, ठीक है। फिर से बोलते हैं, उसका नाम क्या है? क्रोएशिया देश उसका नाम है और इसे वीवीआई मार्क कर लीजिएगा, आपसे एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। किस कंपनी ने भारत में अपने गर्ल्स फॉर टेक स्टेम शिक्षा कार्यक्रम के विस्तार करने की घोषणा की है? ये घोषणा मास्टर कार्ड के द्वारा किया गया है। भारत का पहला थ्री एक्स प्लेटफॉर्म पवन टरबाइन जनरेटर रिन्यू पावर द्वारा किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो कर्नाटक राज्य में स्थापित किया गया है। भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो कौस्तव चटर्जी बने हैं, कौस्तव चटर्जी बने हैं।
बेंजामिन नेतन्याहू कौन सी बार इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं? तो छठी बार जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, छठी बार, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छठी बार। उसके बाद नेक्स्ट है कि किस देश के मशहूर फुटबॉलर पेले का निधन हो गया है? तो पेले का संबंध किस देश से था? तो इनका संबंध ब्राज़ील से था। किस देश की सामाजिक कार्यकर्ता एलिडा गवेरा को पहला केवार गौरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध क्यूबा से है, ठीक है, इनका संबंध क्यूबा से है। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुआ है? तो किसे प्राप्त हुआ है? मुकेश अंबानी को प्राप्त हुआ है, ठीक है, मुकेश अंबानी को प्राप्त हुआ है। छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब के बाद किस राज्य ने हाल ही में सरकारी कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना को फिर से शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। ये बहुत ही अच्छा सवाल है। छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब के बाद जो है किस राज्य ने हाल ही में सरकारी कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन व्यवस्था को फिर से शुरू कर दिया है? तो हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्ष के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो तिरुवनंतपुरम में किया गया है, तिरुवनंतपुरम में किया गया है। किस ब्रिटिश भारतीय को हाल ही में freedom of city London award से सम्मानित किया गया है? तो मनोज तिवारी को सम्मानित किया गया है। ये जो गायक मनोज तिवारी उनको नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है कि वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने हैं, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है शुभम गिल, ठीक है, शुभम गिल सबसे युवा बल्लेबाज बने हैं दोहरा शतक लगाने वाले। किस देश के उपराष्ट्रपति बदारा अलीव जूफ का भारत में छोटी बीमारी के बाद निधन हो गया है? तो आपको याद रखना कि गाम्बिया के उपराष्ट्रपति थे। भारत रूस।